महंगाई अपने चरम पर है एक तरफ जहां पैटोल, डीजल और रसोई गैस की बढ़ती कीमतों ने आम जनकी कमर तोड़ कर रख दी है वहीं अब सबजियां भी महंगाई के दिये जखमों पर नमक चिल रख रही है हालत यह है कि देनिक मजदूरी करने वालों वैक्तियों के लिए सबजी तो क्या चटनी के साथ रोटी खाना मुश्किल हो रहा है प्याज टमाटर और अने सबजियों के भाव आसमान चुने लगे है टमाटर के दाम 70-80 रुपे प्रती किलों से अधिक हो गए है प्याज के दाम भी लगातार बढ़ रहे है फिलहाल प्याज 50-60 रुपे प्रती किलों की दर से बिक रही है तो वहीं हरी सबजियां पालक, गोभी, भिंडी, बैगन, सरी के कई सबजियां आसमान में इसके दाम लग रहे हैं हरी सलाद की पलेड तो खाने की टेबल से गाइब सी हो गई है लगातार बढ़ती महंकाई के कारण लोग अब तरहीमाम तरहीमाम करने लगे हैं सब्जों के बढ़ते दामों पर बोलते हुए सब्जी विक्रिताओं ने बताये कि इस बार बरसात बहुत अधिक हुई है जिस कारण सब्जों की फसल खराब हो गई खासकर हिमाचल प्रदेश से आने वाली सब्जिया बुरी तरह से प्रभावित हुई है महिँ दूसरी ओर पैटोल और डीजल के दामों में विर्धी के कारण भी सब्जों के दामों में बढ़ोते हुई है सब्जी विक्रिताओं का कहना है कि सब्जों के दाम इतने बढ़ गए हैं कि लोग सब्जों लेने से ही गुरेज करने लगे है प्यास टमाटर के बाव भी देख लिए यह भी आसमान को चुने को और रहा है सारा रसुई का बजट भी घड़ी है जो ग्रेट जी बहुत ही तेज हो चुके हैं महंगाई ने गरीब आजमी की कमर तोड़ के रख दिये यह कारण यह जी कि इससे मौसम खराब था फसले खराब हो चुकी हैं कुछ तो इसलिए फरक पड़ रहे हैं सब्यों की महंगाई में कुछ तेल डीजल पेट्रोल की कीमते बढ़गी हैं इसलिए भी फरक पड़ रहे हैं क्योंकि गाडियों सही माल आपता है इतने दूर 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 से इसके कारण तमास्टर प्याज हर चीज महंगी हो रही है हद से जादा महंगी हो रही है गरीब आदमी खा भी नहीं सकता करीब आदमी तो चटनी खाने के लाइग भी नहीं रहा है इतनों मैं किस तरह करहें तो ग्राइट भी अशर पड़ा है कर दो चाहिं कर दो चप्राइट नहीं है आरे शब्जी मंडी में इतनी महंगी हो रही है गोपी आज ब्याड़ी तर्ताड़ी ताड़ी तीव कि बढ़ा हो क्या रिड़ विच्चे उसरो झाल झाल